Hi all my beautiful souls, all my beautiful kings and queens. आज के जो आपके वीडियो है वो है आपके Aura और चक्रा के एनर्जी चेक। आप लोगों के Aura चक्रा के एनर्जी चेक है और ये देखेंगे कि आपके हर Aura और चक्रा में कितना एनर्जी है, कौन सी बैलेंस्ड है, कौन इम्बैलेंस्ड है, इस मैटर में देखेंगे। ये एक टाइमलेस वीडियो है, जिस दिन के जिस टाइम से आप देख रहे हो उसी दिन के उसी टाइम से आपके ऊपर एप्लीकेबल होती है। हर जेंडर के लिए है, मेल फीमेल हर जेंडर के लिए है। आप किसी भी लोकेशन में हो, दुनिया के कहीं पर भी हो, London, Scotland, Dublin, Ireland, Frankfurt या ऑकलैंड या आप हो टेक्सास या न्यू जर्सी, आपके लिए ये रीडिंग है। किसी भी टाइम जोन के लोगों के लिए है और मैरिड अनमैरिड दोनों लोगों के लिए है। Aura चक्रा के बैलेंसिंग है कि नहीं, बैलेंस्ड है कि नहीं, एक्टिवेटेड है कि नहीं, आपके प्रॉपर है कि नहीं, ये हर किसी के लिए लागू होती है। और ये जो है यहाँ पर ऑप्शंस के, के देखेंगे कि आपके हर Aura चक्रा के क्या एनर्जी है। गाइस मैं बता रही हूँ इस तरीका के जो है पेंडुलम आपको ऑनलाइन में बहुत मिल जाएंगे किनने खरीदने के लिए, लेकिन ये जो पेंडुलम्स होती है ये बेसिकली आपके काम करते हैं कि इसको चैनलाइज करना और इसको एनर्जाइज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर एनर्जाइज नहीं है तो पेंडुलम कैसे भी घूमते हैं हवा में, वो नहीं होती। और इसके लिए प्रॉपर डाउजिंग की क्लास लेना पड़ता है लंबे अरसे के लिए, तो आपको पता होती है कि पेंडुलम कैसे चार्ज किया जाए। आपके रूट चक्रा जो है बैलेंस्ड है। आप देखेंगे सैक्रल चक्रा बैलेंस्ड है। सोलर प्लेक्सस चक्रा अंडर एक्टिव है, इम्बैलेंस्ड है, इसे आपको इसके ऊपर काम करना चाहिए। हार्ट चक्रा भी इम्बैलेंस्ड है, बिल्कुल एनर्जी नहीं है हार्ट चक्रा में, अंडर एक्टिव है।
पेंडुलम घूम ही नहीं रहा है थ्रोट चक्रा में आके। बैलेंस्ड है थर्ड आई चक्रा आपके। क्राउन चक्रा बिल्कुल बैलेंस्ड है। आपको काम करना है solar plexus chakra, heart chakra and throat chakra. Guys, solar plexus chakra जो होती है हमारे विल पावर को एक्टिव करते हैं, बॉडी में इच्छा शक्ति बढ़ाते हैं और ऐसे करते हैं कि जब हम लोग कुछ चाहते हैं उसको पाने में एक, अम, हेल्प करते हैं। सो, हार्ट चक्रा जो होती है वो बेसिकली हमारे जो इमोशंस को कंट्रोल करते हैं, मेटाफोर, मेटाफिजिकली और फिजिकली बॉडी में हार्ट के एक बहुत ही एक्टिव पार्ट होती है हार्ट। वो मैं स-, साइंस के मुताबिक नहीं जा रही हूँ, बट आप लोग सब जानते हो कि हार्ट, हार्ट से ही हम लोग जो सांस लेना, सांस छोड़ना ये सब करते हैं। और थ्रोट चक्र जो होती है बेसिकली हमारे कम्युनिकेशन के लिए होती है। किसी से भी हम बात करते हैं और थ्रोट चक्र बैलेंस रहते हैं तो वो हमसे काफ़ी काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस होते हैं, बात अच्छे से हो पाते हैं। और अगर थ्रोट चक्र इम्बैलेंस हो तो आ, फालतू बातों में आपके बात को कोई लोग गलत सोचेंगे और उसके ऊपर आपके लड़ाई होने की चांसेस होती है। तो ये जो तीनों जो chakras है आपके इम्बैलेंस्ड है, आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि इस वक्त में आप ये तीनों चक्रा के ऊपर काम करो और तीनों चक्रा के ऊपर आप बहुत ज़्यादा फोकस करके चलो, क्योंकि आपके तीनों के तीनों चक्रा इम्बैलेंस्ड है। आपके एडवाइस कार्ड देखेंगे कि आपके एडवाइस कार्ड क्या कह रहे हैं। सिक्स चक्रा आर्कएंजल मेटाट्रॉन आपके दिखा रहे हैं कि सिर्फ सिक्स चक्रा जो है मतलब आपके क्राउन चक्रा ही ठीक है, सबसे अच्छा आपके एनर्जी क्राउन चक्रा का ही आ रही थी तो अच्छा, अच्छा है। और आर्कएंजल मेटाट्रॉन शायद आपके गाइड है, तो आर्कएंजल मेटाट्रॉन को प्रेयर करें और इस चक्रा को ठीक करें। और ज़रूर आप मेरे चैनल में जो ऑल चक्रा एक्टिवेशंस के वीडियो है, ए एस एम आर वीडियो आती है एट एट।